अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, यानी कि आपको हेयर फॉल हो रहा है, इतना हो रहा है कि आप अपने बालों को जब पकड़ते हो तो पहले से ज़्यादा कम और बहुत ज़्यादा पतले दिखाई देते हैं, यानी कि आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है। अगर आपके बाल झड़ चुके हैं, यानी कि आपको हेयर लॉस हो गया है, मांग आपकी चौड़ी हो गई है, मतलब गंजापन दिखाई देना शुरू हो गया है आपको, या फिर ज्यादा आगे बढ़ चुका है, आपको बॉल्ड पैचेस दिखाई दे रहे हैं, बॉल्ड एरियाज आपको दिखाई दे रहे हैं, और ये बढ़ते ही जाएगी अगर आपकी बालों की न्यू ग्रोथ नहीं हो रही है तो, यानी कि आपको हेयर रीग्रोथ में भी प्रॉब्लम है। ये सारी प्रॉब्लम्स अगर आप फेस कर रहे हो, सिर्फ एक चीज जो मैं आज इस वीडियो में बता रही हूँ, एक बार ये सीक्रेट और पावरफुल ऑयल को अपनी जड़ों में अप्लाई करके देखो, ये आपके गंजे स्काल्प पे, गंजे सर पे भी लंबी घनी मोटी हेयर ग्रोथ देगा, आपके बालों को ट्रांसफॉर्म कर देगा यहाँ से यहाँ तक। ये सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों की वजह से हुआ है। एक तो मैं जो हमेशा कहती हूँ, मैंने कंसिस्टेंटली किया है, वो है डर्मा रोलिंग, और दूसरा मैंने ये secret rosemary hair growth oil use किया है अपनी बालों में, अपनी जड़ों में, जिसके वजह से मेरे सिर्फ बालों का झड़ना ही कंप्लीटली स्टॉप नहीं हुआ है, बल्कि मुझे न्यू हेयर ग्रोथ मिली है, जहां नहीं थी वहां पे भी मिली है, जिसकी वजह से मेरे बाल पहले से ज़्यादा लंबे, मोटे और घने हुए हैं, डेंस हुए हैं, लॉन्ग हुए हैं, थिक हुए हैं। ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल है ये सिंपल फॉर्मूले से। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, ये फॉर्मूला कंप्लीटली शेयर कर रही हूँ, आप इसको घर पे बनाओ। जो चीज़ आपको लगेगी वो है कोकोनट ऑयल। नारियल के तेल से ये चीज़ बनेगी, कोकोनट ऑयल से, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल ही होना चाहिए। तकरीबन 200 से 250 M L oil, extra virgin coconut oil आपको एक पैन में लेना है। नेक्स्ट तीन खास चीज़ आपको इसमें डालनी है। सबसे पहली चीज़ जो आपको लगेगी वो है Rosemary लीव्स, पत्ती। ये लीव्स की ताकत ही आपके बालों को ग्रोथ करवाएगी। Rosemary को आपको पता है किससे कंपेयर किया जाता है? मिनॉक्सिडिल से। मिनॉक्सिडिल एक ऐसी आर्टिफिशियल चीज़ है जो आपके बालों की ग्रोथ करवाती है, ये से करवाती है, लेकिन इसके साइड इफेक्ट ये है कि छोड़ने के बाद आपका हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, पहले से कई ज़्यादा। ये गाइस मिनॉक्सिडिल जैसा रिजल्ट देता है, यानी कि आपकी बालों की ग्रोथ ये तेज़ी से करवाता है और इसके साइड इफेक्ट्स कुछ भी नहीं है, ये नेचुरल है। इनफैक्ट इसको आप जितना यूज़ करते रहोगे ये आपकी बालों की ग्रोथ को बढ़ाते ही रहेगा। इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है यूज़ करते वक्त भी और यूज़ करने के बाद भी, ठीक है। आपको अच्छी खासी Rosemary लीव्स लेना है, ये सूखी हुई Rosemary लीव्स है। नेक्स्ट आपको इसमें डालना है अगेन मेरा फेवरेट करी लीव्स। अगर आप अपने बालों का झड़ना रोकना चाहते हो, इससे बेस्ट चीज़ आपको कोई नहीं मिलेगी। Rosemary ग्रोथ में काम आता है, ग्रोथ देगा, न्यू ग्रोथ। उसका हेयर फॉल वगैरह से कुछ लेना देना ही नहीं रहेगा। करी लीव्स हेयर फॉल को आपका रोक देगी, जो अगेन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और प्लस ये भी हेयर ग्रोथ को बूस्ट करती है, सर्कुलेशन को बढ़ाती है। तो आपको करी लीव्स लेना है और इतना सा ही जिंजर लेना है, इतना सा ही लेना है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना है। इतना सा अदरक लीजिए, इस तरह से मिक्सर जार में डालकर उसको अच्छी तरीके से ग्राइंड करके एक स्मूथ इसका मिक्सचर या पेस्ट आप इसको बोल सकते हो बना लेना है। अब क्या करें, पैन में जो आपने ऑयल लिया है ना, ऑयल को आपको हल्का सा गर्म कर लेना है। हल्का गर्म हो जाएगा तब सबसे पहले आपको इसमें Rosemary लीव्स डालनी है, क्योंकि Rosemary का जो कुकिंग पॉइंट है वो अलग है और करी लीव्स का अलग है, तो दोनों का अलग अलग है। इसलिए पहले Rosemary आपको डाल लेना है। ये अच्छी तरीके से जब इस तरह से ब्राउन होने लगेगा हल्का, तब जाके आपको इसमें करी लीव्स और जो जिंजर का हमने पेस्ट बनाया था वो आपको इसमें डालना है। तकरीबन छः से आठ मिनट के लिए इसको आपको धीमी आँच यानी कि लो हीट पे ही रख के इसको कुक करना है, पकाना है। Rosemary, करी लीव्स और जिंजर, ये सारी चीज़ों की गुडनेस इस ऑयल में आ जाएगी, तब इसको आपको गैस से निकाल लेना है तकरीबन छः से आठ मिनट के बाद में, और फिर इसको ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको छान लेना है। छानने के बाद ये ऑयल अभी आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, इवन तो इसमें हमने Rosemary लीव्स ऐड की है। गाइज इसमें आपको डालना है Rosemary essential oil. Best quality के लिए मैं जो यूज़ करती हूँ ये ALPS Goodness का Rosemary Essential Oil है। इसके लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, आप इसको ज़रूर चेकआउट करें। इतने ऑयल में मैं तकरीबन 90 टू 100 ड्रॉप्स डालती हूँ, जो तकरीबन आधी बॉटल होती है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अच्छे से मिक्स करके एक बॉटल में स्टोर करके रखें। इसकी शेल्फ लाइफ है सिक्स मंथ्स। ये जो चीज़ बनी है ये है वो सीक्रेट, वो पावरफुल, वो इफेक्टिव फॉर्मूला जो आपकी जड़ों में जाके आपकी जड़ों को रिवाइव करके, रीजनरेट करके आपकी बालों की रीग्रोथ करवाता है। गंजे सर पे भी, बिलीव मी, ज़्यादातर मेल लोगों को जो मेल पैटर्न बॉल्डनेस होता है वहाँ पे भी अगर आपने डर्मा रोलिंग की और ये ऑयल अप्लाई किया, वहाँ पे भी आप ये ग्रोथ पा सकते हो। तो फीमेल्स आप तो एकदम आराम से टेंशन फ्री होके बस ये चीज़ सिंपली करना शुरू कर दो, आपकी बाल की सारी प्रॉब्लम्स जो है वो दूर हो जाएगी। अब इसका लगाने का तरीका सुनिए। डर्मा रोलिंग करने से पहले आपको ऑयल अप्लाई कर लेना है आपके जड़ों में, आपके सर में, आपके स्कैल्प में, हर जगह पे अच्छी तरीके से अप्लाई करना है, डर्मा रोलिंग करना है। जहाँ पे भी आपको आपके बाल कम दिखाई दे रहे हैं, गंजापन दिखाई दे रहा है, मतलब वहां के आपके हेयर फॉलिकल्स डेड हो गए हैं, इसीलिए वहां पे बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है। तो वहां पे जब आप डर्मा रोलिंग करते हो, ये डर्मा रोलिंग करते ही वहां पे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है, ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ जाता है, जिसके वजह से आपके वही डेड फॉलिकल्स एनर्जाइज होने लगते हैं, उनमें नई जान आने लगती है, एक्टिवेट हो जाते हैं। अब एक्टिवेट तो हो गए हैं, अब उनमें वो न्यूट्रिएंट्स भी तो पहुंचाना जरूरी है, वो चीज करेगी ये ऑयल। तो एक स्टेप आपने कर लिया। अब दूसरा स्टेप, जब आप ये ऑयल वहां पे पुट करते हो, डालते हो ड्रॉप्स ड्रॉप्स करके, तो ये आपके फॉलिकल्स में डीपली पेनिट्रेट होता है, वो फॉलिकल्स को वो नरिशमेंट देता है। करी लीव्स आपके फॉलिकल्स को मजबूती दे देती है, जिससे हेयर फॉल आपका स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है।
Rosemary उसमें ग्रोइंग पावर और कैपेबिलिटी देता है, जिससे आपके फॉलिकल्स स्ट्रेंथन होते हैं और आपके फॉलिकल्स ग्रो करना शुरू करते हैं और आपके बाल न्यू ग्रोथ आपको देखने को मिलती है। ये रिजल्ट आपको इतनी गारंटी के साथ आपको कोई और चीज़ नहीं दे सकती, ये Rosemary ऑयल ही दे सकता है। मैंने बहुत सारी चीज़ें ट्राई की है, उसके बाद मैं ये चीज़ बता रही हूँ। Rosemary अकेला उतना काम नहीं करेगा जब ये सीक्रेट है, जब उसमें कंबाइन होगा करी लीव्स। ये सीक्रेट है। करी लीव्स को आपको इसमें कंबाइन करना है Rosemary के साथ में। माय गुडनेस, जो इफेक्टिव फॉर्मूला, पावरफुल फॉर्मूला ये बनता है आपकी हेयर ग्रोथ के लिए, आपके बालों को लंबा करने के लिए, आपके बालों को घना करने के लिए, आपके बालों को थिक करने के लिए, आपके बालों को मोटा करने के लिए। गाइज इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं मिलेगी। मैं जीता जागता एग्जाम्पल हूँ गाइज, मेरे बाल जो है वो पहले क्या थे और क्या है, it's all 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 because of this simple two things, derma rolling और उसके बाद ये ऑयल को आपने डाल दिया, आपके वो एरिया पे आपने लगा दिया, इसको ओवरनाइट रखो, रात भर रहने दो अपने बालों में और फिर मॉर्निंग में उठ के आप अच्छे माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश करो। With in one to two use ये आपके बालों का झड़ना रोकेगा। हो सकता है आपके बालों का झड़ना दो से चार यूज़ में रुके, लेकिन लेकिन गाइस ग्रोथ आपको सिर्फ दो यूज़ में ही दिखने लग जाएगी, ट्रस्ट मी। तो गाइस बस आज के लिए इतना ही। मैंने मेरा सबसे सीक्रेट और पावरफुल नुस्खा शेयर किया है आपके साथ में, इसको आप ज़रूर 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 यूज़ करें और इसके फ़ायदे उठाएं। अपने बालों को, अपने बालों के झड़ने को, हेयर लॉस को आप ट्रांसफॉर्म करें यहाँ से यहाँ तक, अपने बालों को लंबा घना मोटा बनाएं। ठीक है गाइस, तो उम्मीद करिए वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं राबिया फिलहाल के लिए साइनिंग ऑफ, मिलूंगी मेरे अगले वीडियो में इसी तरह से आपकी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए। तब तक के लिए take care, love you, bye bye.